कि गुड़िवनिंग मेरा देश के तमाम जो मेरा दर्सके सबको एक अपर्चुनिटी जो की इलेक्ट्रोनिक्स कर्परेशन अपर इंडिया लिमिटेड की तरफ से जो एक दिया गया है उसके बारी में मैं यहां पर विस्तार से चर्चा करूँगा जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहां पर 1525 वेकेंसी इलेक्ट्रोनिक कर्परेशन अपर इंडिया लिमिटेड जो की एक डिपार्टमेंट अपर अटमिक एनरजी का एंटर्प्राइजेस है गमेंट अपर इंडिया एंटर्प्राइजेस कंपनी है जो की हाईद्राबाद में तीत है है उसकी तरब से जो 1525 वेकेंसी के एक उपर्चूनिटी दिया गया है जो बैसिकली आपका आईटे वेकेंसी है इसमें डिसकॉस करूंगा आई टे के साथ साथ कुछ जो इसमें बेरियर्स ट्रेड्स है जो 1525 वेकेंसी में और यह भी कैटेगरिवाइज है इसमें रही जो अल इंडिया के बच्चे जो बौत मेल और फीमेल जो केंडिडेट्स में अप्लाइब कर सकते हैं from every अबिंडिया और मैल फिमेल कैंडिड़र्स कि यह जो कंपनी को डिजाइन जो किया गया है जैसके इसका डेवलप्मेंट development design development manufacture marketing of several product जो प्रड़क्ट का यह काम करता हुई त्री टेक्नोलोजी जैसे लाइन से जैसे computer का control systems हो गया communication इसके उपर यह काम करता है जो company ठीक है अभी बात करेंगे जो पंदर से 25 जो वेकेंसी कंपनी की तरफ से अड़्वेटेज्मेंट जो भरती के लिए दिया गया है इसके लिए educational qualification की क्या जोर्त है इसके इसके साथ साथ जो experience certificate क्या चाहिए इसका selection जो process किस तरह रहेंगे और date and time और जो आपका eligibility criteria क्या रहेगा एप्लिकेशन फीज क्या रहेंगे तिक यह तमाम चीजों के पर में bit by bit आप लोगों को सेर करूंगा और उससे पहले मैं एक चीज वीडियो को स्टाट करने से पहले मैं एक चीज आप लोगों से कहना चाहता हूं जो भी विजिटर्स मेरा पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहा है तो क्रिपाय करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए उसके साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जो सब्सक्राइब कर दोस्तों में से हो या आपका रिलेटिब में से कोई बच्चा ऐसा हो जो लड़के बोथ उन में से कोई हो सकता है तो आपके एक शेयर की बज़े से उनके मिल जाएगा चलिए अभी स्टार्ट करता हूं इन डीटेल में इस जो नोटिफिकेशन का ठी है चली अभी देखते हैं अ हमारे अपका यह जैसे की यह बेकेंसी बात करें तो सबसे पहले दरनायम पोश्ट यहां पर लिखा गया है ओन्यॉय प्सट का और जो छुनियों यह प्यिस पहले आपका पोस्त यह आच्जा सो चोज़केंसी जिस आपका पोस्त है इसमें पीटर के पर आपका 627 वेकंशी ऐसे मिलाएंगे तो कुल आपका 1525 वेकंशी कुल 1525 वेकंशी है इसके लिए ओपरेज जो लिमिट देया गया है वो 30 साल देया गया है 31-32-22 तक ही काउंट किया जाएंगे ठीक है अच्छा यह सबसे पहला तो यह 3 साल के लिए जो कंट्राइट्ट्ट वेसित पर है आगे 3 साल के बाद का जरुत किसाब से आपको 10 यूर एक्स्टेंड किया जा सकते हैं देखिए जो सब पहला यह में आपको सालरी पर मंत कैसे द जाएंगे सेकेंड यह में जो सालरी आपका होगा कंप्लिट सेकेंड यह में आपका 22528 रूपय होगा थार्ड यह में आपका 24770 रूपय आपको सालरी दिये जाएंगे जो कंट्राक्ट पे पर मंत इस तरह कुछ रहेंगे उसके बाद देखते हैं जो पोस्ट वाइज जो रिजर्वेशन जो रिजर्वेशन वाइज कैसे रखा गया है जैसे पोस्ट जैसे मैं अभी बताया था आपको यह जुन्र टेक्निशियान इलेक्ट्रोनिक मेकानिक साइड से जो बच्चे आइटी कभर के मतलब पास इसे कुल मिला के आपका 814 वेकेंशी है नेक्स्ट आपका इलेक्ट्रिशियन के उपर ट्रेड के पर देखें टोटल वेकेंशी 184 उसका डिस्ट्रिविशन कुछ इसतर है देखें 29 आपका ऐसी एस्टी केंडिटेट आपका थाटीन ओबीसी के लिए 50 आपका स्टेट लिस्ट में नहीं होंगे सेंट्रल इस्ट में होना जरूरी है उनके लिए 169 जो बच्चे ऑबीसी के लिए 252 और आपका इडबलेस जो इकनुम के लिए सक्षन से और 62 रखा गया है अभी बात करते हैं इनके लिए जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मैं तमाम जो विवर्स को तमाम जो विजिटर्स को में बताना चाहूंगा इसमें जैसे कि मैं बीट बाइबीट क्लियर करने की कोशिस कर आपको आप इसको ध्यान से इस वीडियो में बने रही है ताकि आपको कोई चीज कोई भी चीज आपको डाउट ना रहे जो सिलेक्शन प्रोसेस आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सबसे ज़रूरी आपको इस पोस्ट के लिए अपलाई करने से पहले समझने की कोई भी जब वेकेंस से निकलता है गमेंट की पूरी तरह से साटिस्पाय होते हैं अगर किसी प्रकर कान्फूजन होता है तो आप किसी को पूछ सकते हैं आपका यहां पर मेरे को कमट करके पूछ सकते हैं या इस कंपनी का हुए साइट में भी जाके उनको को कोश्चन करके पूछ सकते हैं जो फ्रिक्वेंटल आस कोस् जीजर को आपको समझने की जरूते हैं जैसे कि अगर बात करें की इसमें पास होना चाहिए इसमें कोई पर्संटेज नहीं दिया है इसमें पासाउट होना चाहिए इन ट्रेट सब पासाउट होना चाहिए जो इलेक्टिशण सी होना चाहिए जो फीटर के लिए फीटर से होना चाहिए यह देखिए इस इसमें पाड़ेट सा क्राफ सो यह जो दिया जाएंगे यह होगा इस इंक्लूट्स आपका NTC जिसको बलते है नाशनल ट्रेट सर्टिफिकेट बोर्ड बेस्ट बेसिक ट्रेनिंग एज़ एज अड़न्स अड़न्स मॉडूल्स अंडर मॉल्टी स्कील ट्रेनिंग पैटर डिरेक्टर जनरल अप लेवर पर होना चाहिए जैसे तीनो ट्रेट जो इसके लिए जो आपका मेकारी की एलोक्तुनिस मेकानिक्स एलेक्ट्रिशन और फीटर इनके लिए ठीक है उसके साथ-साथ इसमें कुछ मेंडेटरी है जैसे बताया कि वान येर आपका एपन्टिस्प्ट जो होता है आपका एने स इसको कियते हैं अच्ञनल एंटेक्स उन्स जैस काउंशेल बंटेफ Carnival जो कि मांडेटरी है ये बिल्कुल चाहिए चाहिए इसकी ल्ख नहीं करना यह अगर नहीं है किसे के पास वानोंगे इसनल इसके इससे अपकican र arbit how soprattutto होना चहिए अगर और वह नहीं है तो आप आप इसके पद के लिए अपलाई नहीं करना अगर है तो 100% आप अपले किजिए यह देखिए इन एडिशनल एक चीज रखा है वानियर जो पोस्ट क्वालिफिकेशन उसके बाद यह करने के बाद अगर पॉस्ट क्वालिफिकेशन आपको एक्सपिरियंट मैंट्रियाल मैंट्रियाल मैंट्टियू स्टैप्लीशमेंट इसमें पताय किया जैसे कि आपका वणियर कैंश। पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सप्रियेंस होना चाहिए आपका जो आइटे के बाद आपको एक साल का किसी भी इंडस्ट्रियल सेक्टर में आप जो प्रोडक्शन सेक्टर होगा मानुफेक्चरिंग कर रहा होगा क्वालिटी या मैट्रियल मेनेजमेंट के उपर जो भी आपको पोस्ट किया जाएंगी इसके लिए आप आप लोगों को पहले से त्यार रहना पड़ेगा ठीक है अब देखते नेक्ट जो चीजें नेक्स्ट चीजें कुछ जैसे कि अगर बात करें तो कुछ इस तरह है देखिए जो अपरेज लिमिट वहां पर मनें जैसे बताया था जो आपका सी कंडिडिट के लिए यहां पर बिल्कुल क्लियर शर्ट के लिए रखा गया है टेन तेन ओर ऐसे लाक्शिट और पर पीटभुल्ट के टेग्री आगर यह पीड़ेगों से होते हैं उनको यह 5-year SCST के हैतु उनको 5 साल और पीड़ेवल्ट है तो 10-15 साल की छूट मिलेंगे अगर OBC से है OBC के लिए तो उनको 3 साल मिलेगा प्लस पीड़े तो इसके लिए 10 साल 10 प्लस 13 साल का उनको छूट मिलेगा जो पीड़ेवल्ट के कंडिड़ेट्स को जिस के टेगरी में बिलंग करते हैं उस के टेगरी के छूट प्लस पीड़ेवल्ट का 10 चूट मिलेगा तो आप समझ समझ लीजे जो उसके बाद देखिए ऑपरेज लिमिट जो रिलाक्ष्ट वाइड़ फाइव एर्स केंडिड़ेट्स वेड और्डिनरली बीन डोमिसाइल इन तर्ट अब जामो और कास्मिर इसमें बताए जारे कि जो जामो कास्मिर का जो जो ऑर्डिनरली डोमिसाइल है जो इसी पीरियोड से देखिए से लेकर आपका 31 डिसेंबर 1989 की बीच में अगर जमो कास्मिर की स्टेट में कोई ओर्डिनरली डोमिसाइल हुआ है उस परिवार के जो बच्चे होंगे जो इलिजिबूल बच्चे होंगे उनको फाइव एर्स के रिलाक्षेशन दिये जाएंगे अब सब्सक्राइबगा इस में तरहां प्रोसेस में लेखाए है जैसे कि आपका प्रोसेस जो बच्चों को सब्सक्राइब बच्चों को किया जाएंगे आपको सटलिस्ट किये जाएंगे केटेग्रिवाइज इन ओडर अप मेरिट बेस्ट ऑन दो मार्क्स ऑफटेंड इन डाइट ठीक है इसमें क्लियरली पता है कि आपको मेरिट बैसिस पर होगा जो मार्क आपने डाइट पर रखा है अंदर परसेंटेज जो बैसिस पर आपका मेरिट लिस्ट तयार की जाएंगे जिसका परसेंटेज ज्जादा होगा उन बच्षों को मेरिट बैस में सामिल किये म पफट्र ञांगे ठीक है और इसमें कितने बैसफिया के रहे जएंगे पहले बापका डॉक्मेंट के ब्हस पे आपको आपका merit list तायर किया जाएगा ठीक है वह आपका देखिए जितना वेकेंसिया उसका चार गुना बच्चों को सट्टिस्ट किया जाएगा पहले बाद आपको on the basis of your document जो आपका merit के best पर उसके बाद क्या होगा उसके बाद आपको document पर तायर हुआ उसके बाद देखिए document verification देखिए इसमें clearly लिखा है candidate suit ओके इसमें देखिए document उसके बाद आपका document verification open short listing the candidates will call for the document verification at Hyderabad through email आप जो email ID किये हैं आपका जो भी आपका communication होगा आपका email के थुरू की जाएंगे और आपका Hyderabad बुलाए जाएंगे document verification के लिए ठीक है आपको उस ताइम सारे document का original document, Attested copies यह तोमाम जो document आपके साथ में होना जरूरी है इसमें क्लिए कर रहा है कि जैसे कोई भी जैसे इसका चेंजेस होगा आपको मिलेंगे जो email ID के थुरू मिलेगा ठीक है इसके इलाबा आपको किसी भी आपको जैसे पोस्टाल में बेज़ेंगे इस तरह के और कोई चीज नहीं होगा सिरफ आपको email के दुरूपे बेजा जाएगा तो इसलिए सबसे ज़रूरी बात है जो तमाम जो विजिटर्स को में कहना चाहूंगा जो इंट्रेस्टेट्स को यहना चाहूंगा आपका email ID को जैसे आप आप मतलब हो जाते हैं तो उसके बाद आप इसको एक्टिव एक्टिव पोजिशन में रखिए हमेशा देखिए नेस्ट जो चीज़ा है देखिए आपन सट लिस्टिंग एंड सक्सेस्पूल डॉक्मेंट वरिपिकेशन सबसे पहले तो सट लिस्टिंग होगा आपका जो होगा आपका डॉक्मेंट को देखते हुए उसके बाद डॉकमेंट भरिपिकेशन ऑगा यहांगे ठीक है उसके बाद कि आपको लेटर शीट आपको डिये जाएंगे जो जो जम ऑपर्टिनटी इसमें यह चीज क्लियर कर रहा है जैसे कि आपको फैजवाईज दिया जाएंगे कंपनी के आवस्यक्ता कि इसाफ से जो 1525 वेकंशी के आप लोग ऐसे नहीं सोचना है कि 1525 वेकंशी के एक साथ ही आपोंडमेंट या अपर लेटर्स दिया जाएंगे जितने जितने बच्चे जो रोत है उसी सबसे दिया जाएंगे नेक्स्ट जो पड़ी चीज़ है इसमें आतायक जो हाउ टू अपलाई कैसे इसको अपलाई किया जाएं यह देखिए यहां पर कंपनी का वेबसाइट दिया हुआ है www.acil.co.in यह है उसका उसमें आप मैन पेज में जाएंगे केरिय अपरेल तक 11 अपरेल चोदा सो आवर्स मतलब दो बज़े तक यह खुले रहेंगे इसका उपसेट खुले रहेंगे यह आपका लास्ट पीरेड 11 अपरेल 2022 इसके बाद जिसका रिसीब होगा अप्लिकेशन आएंगे वो रिजेक्ट माना जाएंग ठीक है चलिए इसमें जो सब्सक्राइब बढ़ा आपका अटार आपका ड्राइव फोटोकापी जो आपको को देना होगा थीक है चलिए नेक्स्ट चीज़ दखिये यह यहां पे जैसे यहां पर एक चीज़ बताया है जो important dates कुछ इस्तर है जैसे कि मैंने पहले बता दिया एक अप्रेल 2022 दो बज़े से स्टार्ट हो जाएंगे और 11 अप्रेल तक इसका साइड खुले रहेंगे ठीक है अब सभी जानते हैं जैनल कंडिशन में जो नर्माली चीजे होता है ठीक है इसमें जो जरूरी चीज में डिस्कॉस करूंगा जो पॉइंट को मैंने टिक किया हूं देखिए यहां पर ठीक है यहां पर जैसे कि इसमें एक चीज बताएंगे और फ्यूचर करेस्पोंडेंस व आप इंडिया वह इसके लिए आवेधन कर सकते हैं ठीक है देखिए यही है उसका वहां उसके बाद आसा है कॉसंट कॉसंट के लिए कुछ सतर को सुचना है दी गई है उसमें जो बड़ी चीज जो नोट एक बिसे सुचना है जैसे कि इसमें अगर किसी प्रकर का और इसमें एक्सेंड होता है वह आपको पॉब्लिश किये जाएंगे और इसलिए आपको हमेशा फॉलो करना होगा ठीक है कि इस नोटिफिकेशन का डिटेल्ट इंफॉर्मेशन जो मैं आप लोगो शेयर किया तो अमीद करता हूं को मेरा देश के तो तमाम जो नोजवान है ब लड़की है जो जो इरेंटेड बच्चे है इस वीडियो को अगर देखते हैं तो आच्छे से समझ जाएंगे अगर फिर भी किसी प्रकार के आपका मन में कोई सवाल कोई प्रस्ण अगर होता है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं और और डू अब पहली बार मेरा चैनल को विजिट कर रहे हैं इस चैनल को किपा करके आप सब्सक्राइब कर दीजिए उसके साथ साथ बेल अक्रों को प्रेस कीजिए लाइक कीजिए ज्यादा सेयर कीजिए ठीक है चलिए इस वीडियो को यहीं पर खतम करते हैं फिर मिलते हैं अगले वीडियो में जैन जै वारत